है ओम गार्डन के नई टीप्स के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब ज़रूर करें धन्यवाद नमस्कार दोस्तो सुआ के थैं आपका हमारे शिवरान गार्डन में दोस्तो गर आप गार्डनिंग करते हैं या घर में सब जयाओ आते हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही अच्छी है इसे लास्ट तक जरूर देखिए दोस्तो हमने यह हमारे ओम गार्डन में दस देखिए दोस्तों आपको मैं दिखा दो कि थोड़े से दिनों में कितने बताओ लगने वाले हैं यह देखिए केवल दस पोदे लगाए थे हमने बिल्कुल थोड़ी सी जगह में लग गए हैं नहीं कोई जगह भी जादा नहीं रोकी और इन पर अभी बताओ लगने भी शुरू हो गए हैं दोस्तों आप अगर घर में सब्जा लगाते हैं तो बताओ के पोदे बिल्कुल थोड़ी सी जगह में और बहुत जल्दी तैयार होते हैं और एक पोदल लाया हुँ आपको हर बस् ठैन्ड पर मिल ली जाते हैं आपके आसपास में बस्टैन्ड वहाऊ उस पर मिल जायो गोई नoga yssजी वाला जो गईक पोदा देता है और दोस्तों बहुत जल्दी तियार होते हैं इनमेरे अबी तक मैंने कोई खाद नहीं डाली यह बिल्कुल देशी हैं और जो घर पर तयार करते हैं वह बहुत अच्छे और स्वादिष्ट होते हैं दीरे दीरे पकने के कारण दोस्तों देखिए बिल्कुल थोड़ी सी जगह में दस पोदे तयार हो गए हैं और इन पर बताओ बहुत अच्छे से लग रहे हैं आपको दो मिन्हें के अंदर सब्जी आदेनी शुरू कर देखते हैं यह देखने कि अच्छा लग कितना बड़ा हो गया है तो दोस्तों आप भी ज़रूर गर में बैंगन लगाएं कि यह दस पोदे लगाए हैं लेकिन यह दस पोदे काफी हैं एक घर के लिए इसमें तूसरे से चोथे दिन आप अराम से एक सब्जी के बताओ तोड़ सकेंगे इसलिए आपको बता रहा हूँ अगर आपको घर पे सब्जी लगाने का सोक है तो बैंगन के पोदे जरूर लगाएं बिल्कुल थोड़ी सी जगह लेते हैं और अच्छे से त्यार हो जाते हैं आपको जगह देख लो कितनी सी रोकी हुई इन्होंने बिल्कुल थोड़ी सी जगह रोकी हुई है और फिर भी बहुत अच्छे से गरोध कर रहे हैं और अभी लगे लगे हुए और बहुत सारे लगेंगे भी तो दोस्तों हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी पसंद आई होगी और इस वीडियो को देखकर आप भी अपने घर में सब्जा आते हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें